नमस्कार दोस्तों, मैं Dharmendra Verma online study with DK में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज है 27 जनवरी और CTET का फर्स्ट शिफ्ट का पेपर हो चुका है। थोड़ा सा मैं बाहर हूं, माइक मेरे पास अभी उपलब्ध नहीं है, मैं बिना माइक से वीडियो बना रहा हूं। थोड़ा सा कंप्रोमाइज़ करिएगा, थोड़ा सा ध्यान दीजिए, ध्यान से सुनिएगा प्रश्नों को। आज यहाँ पर आपको पर्यावरण, बाल विकास, गणित, हिंदी, संस्कृत के टोटल बावन प्रश्न आपको बताएंगे। जो प्रश्न आपके द्वारा पूरे पूरे बताए गए हैं उनके उत्तर भी बताएंगे, साथ में जो टॉपिक आज पूछे गए हैं उनके बारे में भी चर्चा करेंगे। तो आपको स्किप नहीं करना है, वीडियो को पूरा देखना है। अंत में जरूर बताना है कि आज का जो वीडियो है वो आपको कैसा लगा। यदि आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे apps online study with DK को डाउनलोड कर सकते हैं। साथ में टेलीग्राम पर ज्वाइन हो जाएगा, दो, दोनों पर ये पीडीएफ आपको उपलब्ध हो जाएगी, है ना। व्हाट्सअप नंबर यहाँ पर दिए हुए हैं nine three four double zero eight nine two zero five, इसको सेव कर लीजिएगा। जैसे आज बच्चों के द्वारा प्रश्न बताए गए हैं वैसे आप इस नंबर पर प्रश्न बता सकते हैं, टॉपिक बता सकते हैं। जिन बच्चों के द्वारा आज प्रश्न बताए गए हैं उनके बहुत बहुत धन्यवाद, उनको आप भी धन्यवाद कर सकते हैं, thanks बोल सकते हैं कमेंट्स के माध्यम से। शुरुआत करने से पहले हमारे ऐप के बारे में आपको बता देते हैं। देखिए ये जो मोनो है इसी को देखकर डाउनलोड करिएगा, है ना। रेटिंग जरूर दे दीजिएगा। आप इस फ्री पीडीएफ में जाएंगे तो जितने भी अभी तक हमने analysis किए हैं प्रीवियस ईयर के जो पेपर में जो मेन मेन टॉपिक है वो आपको वहाँ पर मिल जाएंगे, तो उनको पढ़ लीजिएगा अच्छे से। वहाँ से बहुत सारे प्रश्न पूछे जा रहे हैं। साथ में यदि आप परचेस करना चाहते हैं हमारी पीडीएफ तो यहाँ पर देख सकते हैं, रामबाण पीडीएफ है EVS की। आ, सारे जो EVS का निचोड़ यहाँ पर हमने उपलब्ध कराया गया है, उपलब्ध कराया है। साथ में 2011 से लगाकर 2021 तक जो आपकी एग्ज़ाम हुई थी CTET की, ऑफलाइन और ऑनलाइन दोनों प्रश्न पत्र को इसमें रखा है, साथ में उत्तर के साथ, है ना। चित्र के माध्यम से समझाया गया है। एनसीईआरटी बेस्ड ये पीडीएफ है। साथ में सिक्स सेवन का यहाँ पर हमने साइंस भी इसमें रखा है, ताकि यदि अलग से भी प्रश्न आए तो आपका वो भी गलत ना हो। तो एक बार देख लीजिएगा परचेस करके, है ना। साथ में मॉक टेस्ट है दस, इस भी इसको भी आप ले सकते हैं अपनी तैयारी बेहतर करने के लिए, तो एक बार चेकआउट जरूर कर लीजिएगा, ठीक है। तो शुरुआत करते हैं। जैसे आप जाएंगे तो इस प्रकार का पीडीएफ आपको देखने को मिलेगा। आगे हम बढ़ते हैं। देखिए आज पर्यावरण अध्ययन में हमें कम प्रश्न मिले हैं। जो प्रश्न मिले हैं उनको हम यहाँ पर आपके सामने चर्चा करेंगे। यदि आज आपका पेपर था तो कमेंट्स के माध्यम से बता दीजिएगा, ताकि बच्चों को पता चल सके कि और किस प्रकार के प्रश्न पूछे गए हैं। देखिए यहाँ पर एक प्रश्न पूछा गया था कि अंतरिक्ष से प्रवेश करने वाले उल्कापिंड वायुमंडल की किस परत में आने पर जल जाते हैं। देखिए ये प्रश्न पूछा गया था, चार विकल्प ऐसे कैसे थे, मध्यमंडल, बाह वायुमंडल, बहिर्मंडल या फिर समताप मंडल। तो यहाँ पर पूछा गया था कि जो उल्का पिंड है वो कौन सी परत है जिसमें जाकर जल जाते हैं, तो वो आपकी परत होगी मध्यमंडल। ये मध्यमंडल में जाकर क्या हो जाते हैं, जल जाते हैं ना। यहाँ पर थोड़ा सा डिटेल मैंने रखी है कि जो मध्यमंडल है यहाँ पर समताप मंडल के ऊपर और बाह्यमंडल के नीचे स्थित है, यानी कि बीच में स्थित है ना। और ये पृथ्वी की सतह से 50 से 80 किलोमीटर ऊपर तक फैली हुई है, तो ये बात भी आपको ध्यान रखना है। साथ में इस परत में बहिर्मंडल और बाह्य वायुमंडल की तुलना में अधिक गैस है जो कि उल्का जो कि उल्काओं को जलाने के लिए अधिक होती है, तो इसके बारे में भी आपको जानकारी होना चाहिए। चलिए दूसरा प्रश्न पूछा गया था आपसे कि भारत में पेट्रोलियम का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य आपसे पूछा गया था कि भारत में सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है पेट्रोलियम का? असम है, राजस्थान है, महाराष्ट्र है या फिर आंध्र प्रदेश है। यहाँ पर देखिए विकल्प चेंजेस हो सकते हैं, लेकिन राइट आंसर आपका क्या होगा यहाँ पर? राजस्थान होगा, क्योंकि जो राजस्थान है वो भारत में पेट्रोलियम का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है, तो राजस्थान आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो सकता है। यहाँ पर विकल्प चेंज हो सकते हैं, ऐसा जरूरी नहीं कि ये जो तीन विकल्प यहीं रहे, लेकिन उत्तर आपका राजस्थान होगा, क्योंकि राजस्थान भारत, राजस्थान जो है वो पेट्रोलियम का सबसे बड़ा उत्पादक है, जिसके बाद यदि सबसे बड़ा उत्पादक पूछा गया हो तो राजस्थान आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा, जिसके बाद आपका गुजरात होगा, उसके बाद आपका असम है, है ना। तो सबसे बड़ा कौन सा होगा आपका? राजस्थान होगा। चलिए, पोचमपल्ली साड़ी से संबंधित प्रश्न पूछा गया था, सीधा सीधा पूछा गया था कि जो पोचमपल्ली साड़ी है वो सबसे पहले किस राज्य का हिस्सा थी, सबसे पहले पूछा गया है। अभी की बात करें तो वो तेलंगाना है ना, इसके पहले किसका, किस राज्य की हिस्सा थी ये पोचमपल्ली साड़ी? आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, असम या फिर मिजोरम। तो यदि आपने प्रश्न को ध्यान से पढ़ा होगा तो आपने राइट टिक किया होगा आंध्र प्रदेश, है ना। नहीं पढ़ा होगा तो आप तेलंगाना टिक करके आए होंगे, जो कि गलत है। सही क्या होगा आपका? आंध्र प्रदेश। पोचमपल्ली साड़ी सबसे पहले किस राज्य का हिस्सा थी? आंध्र प्रदेश की थी, फिर वो अलग हो गई थी 2014 में। यहाँ पर आप देख सकते हैं जो पोचमपल्ली साड़ी है वो आंध्र प्रदेश की एक प्रकार की रेशमी और सूती साड़ियाँ थी। पहले कहाँ पर थी ये? आंध्र प्रदेश में। अब कहाँ पर है? तेलंगाना में। वर्तमान में पूछा जाता तो आपका तेलंगाना सही था, लेकिन सबसे पहले पूछा गया तो आंध्र प्रदेश आपका बिल्कुल सही आंसर होगा। जो तेलंगाना है वो 2014 में आंध्र प्रदेश से अलग हो गया था, ये आपको जानकारी होना चाहिए। कब अलग हुआ था? 2014 में। कारगिल के बारे में पूछा गया था कि जो कारगिल है ये कहाँ पर स्थित है, है ना, किस राज्य में स्थित है या फिर किस केंद्र शासित प्रदेश में स्थित है, कारगिल के बारे में पूछा गया था। मिजोरम, हरियाणा, लद्दाख, मणिपुर, चार विकल्प अलग हो सकते हैं, लेकिन आंसर आपका क्या होगा? लद्दाख। लद्दाख बिल्कुल सही होगा। जो कारगिल है एक जिला है जो कि लद्दाख केंद्र शासित प्रदेश में स्थित है। यहाँ पर आप देख सकते हैं जो, जो आपका कारगिल है वो मई से जुलाई 1999 तक भारत और पाकिस्तान के बीच लड़ा गया एक सशस्त्र संघर्ष था। कारगिल दिवस के बारे में आपने सुना होगा, कारगिल विजय दिवस मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? तो ये 26 जुलाई को मनाया जाता है। यदि पूछा जाए कि कारगिल विजय दिवस कब मनाया जाता है तो ये 26 जुलाई को मनाया जाता है। आगे देखिए, हमें प्रश्न नहीं मिले हैं कि किस प्रकार के प्रश्न पूछे गए थे, आपको टॉपिक हम आपको बता देते हैं। देखिए, मधुमक्खी पालन से एक प्रश्न पूछा गया था। अब किस प्रकार का प्रश्न था इसके बारे में मुझे जानकारी नहीं है। जिसका आज प्रश्न था उनसे अनुरोध है कि जो प्रश्न मैं यहाँ पर नहीं बता पा रहा हूँ क्योंकि कमी प्रश्न आज मुझे मिले हैं, तो आप कमेंट्स के माध्यम से बता दीजिएगा। शायद शाम तक उस पर मैं वीडियो बना दूँ या फिर बच्चों के द्वारा वो पढ़ लेंगे तो उनको आसानी होगी किस किस प्रकार के प्रश्न पूछे जा रहे हैं, तो कमेंट्स के माध्यम से बता दीजिएगा। और सबसे अनुरोध हो कि एक बार चेकआउट कर लीजिएगा, कमेंट्स यदि कोई बच्चा प्रश्न बताता है तो उनको भी पढ़ लीजिएगा। यहाँ पर देखिए, मधुमक्खी से संबंधित प्रश्न पूछा गया था।
मधुबनी पेंटिंग से एक प्रश्न पूछा गया था, चंद्रमा से। अब इन तीनों से किस प्रकार का प्रश्न था इसकी जानकारी मुझे नहीं है। यदि आपको पता है आपका एग्जाम था तो आप बता सकते हैं। सांप से संबंधित प्रश्न पूछा गया था, लेकिन ये आपका पर्यावरण में नहीं पूछा गया था, पर्यावरण Pedagogy में पूछा गया था, है ना। तो सांप से एक प्रश्न पूछा गया था, आकलन से संबंधित प्रश्न पूछा गया था, निपुण भारत से पर्यावरण पूछा गया था, है ना। एनसीएफ 2005 और एनईपी 2020 से डेली प्रश्न पूछा जाए, चाहे आप बाल विकास उठा लीजिए, पर्यावरण उठा लीजिए, हिंदी, संस्कृत, इंग्लिश तक में ये एनईपी 2005 और सॉरी एनईपी 2020 और एनसीएफ 2005 पूछा जा रहा है, तो आपको इसको कंठस्थ याद कर लेना है। बाल विकास की बात करें तो ये जो तीन चार मैं आपको यहाँ पर वैज्ञानिक बता रहा हूँ, इनको तो अच्छे से कवर कर लीजिएगा। सीधे सीधे प्रश्न भी हाल ही में पूछे जा रहे हैं। आज के हम पेपर की बात करें तो पेपर जो है वो सरल से मॉडरेट आया था, ज़्यादा टिपिकल्ट नहीं था। गणित की हम बात करें तो गणित बहुत सरल था, हर कोई जो बच्चा थोड़ा बहुत जानता है गणित के बारे में वो भी हल कर पा रहा था। इस प्रकार का गणित पूछा गया था। तो गणित, हिंदी, हिंदी थोड़ा सा बच्चों के द्वारा बताया गया था, थोड़ा सा तब पूछा गया था, लेकिन कोई इतना टफ नहीं था। संस्कृत के जैसे कि हर बार पे जो पैसेज है वो बड़े आ रहे थे, वो आज नहीं आए थे, आज शॉर्ट ही पैसेज थे और जिनको हल करना आसान था, है ना। यानी कि जो पेपर था वो सरल से मॉडरेट से ज़्यादा कठिन नहीं था। तो यदि आप यहाँ पर चिंतित हो रहे हैं कि सर हमारा पेपर कैसा आएगा, तो घबराने की आवश्यकता नहीं है। जो हम बता रहे हैं, जो analysis हमके द्वारा, हमारे द्वारा बताए जा रहे हैं, उसके अनुसार यदि आप तैयारी करेंगे, साथ में जो पीडीएफ हमने आपको बताई है उसको यदि आप परचेस करते हैं तो डेफिनेटली आपको जो EVS है उसमें से पंद्रह नंबर में से पंद्रह नंबर आ जाएंगे, ये हमारी गारंटी है ना। तो वाइगोत्स्की, कोहलबर्ग और गार्डनर, इन तीनों को अच्छे से याद कर लीजिएगा, इनसे संबंधित प्रश्न पूछे जा रहे हैं। चोम्स्की से आज प्रश्न पूछा गया था, अब चोम्स्की से हिंदी में पूछा गया था या फिर बाल विकास में, ये थोड़ा सा मैं कन्फ्यूजन हूँ। यदि आज आपका पेपर था तो कमेंट्स के माध्यम से बता दीजिएगा, है ना। जेंडर से प्रश्न पूछा गया था, कथन और कारक तो डेली प्रश्न पूछे जा रहे हैं, एक दो प्रश्न पूछे गए थे, है ना। निपुण भारत से आपका बाल विकास में भी पूछा गया था और आपका पर्यावरण में भी पूछा गया था। बुद्धि से संबंधित प्रश्न पूछा गया था, एनसीएफ 2005 से प्रश्न पूछा गया था, एनईपी 2020 से डेली पूछे जा रहे हैं, इनको बताने की आवश्यकता नहीं है। डेली मैं आपको बताता हूं कि इनको अच्छे से कवर कर लीजिएगा। आईक्यू से पूछा जा रहा है, आईक्यू बुद्धि से प्रश्न काफ़ी शिफ्ट में पूछे गए हैं, तो इसको अच्छे से कवर कर लीजिएगा। मूल्यांकन से पूछा गया था, कल भी पूछा गया था, आज भी पूछा गया है। समावेशी शिक्षा से भी आज प्रश्न देखने को मिला, तो समावेशी शिक्षा से भी प्रश्न आया हुआ है। गणित की हम बात करें तो गणित के प्रश्न आज मिले नहीं हैं। टॉपिक हम आपको बता देते हैं। पैटर्न से डेली प्रश्न पूछा जा रहा है। यदि आप, आपको आप हमारे analysis देखेंगे तो उसमें हम डेली बताते हैं कि पैटर्न से संबंधित पूछा जा रहा है ना। एलसीएम एचसीएफ से डेली प्रश्न पूछा जा रहा है। बहुत सरल गणित था, आप सबने उसको हल कर दिया होगा I hope, है ना। क्षेत्रफल से पूछा गया था, ट्रायंगल से पूछा गया था, त्रिभुज से डेली प्रश्न पूछा जा रहा आपका, ट्रेन से संबंधित आज पूछा गया था। अब किस प्रकार का प्रश्न था इसकी जानकारी मुझे नहीं है। समचतुर्भुज से प्रश्न पूछा गया था, है ना।
साथ में त्रिभुज से घड़ी से एक प्रश्न पूछा गया था, है ना। Pedagogy की हम बात करें तो Pedagogy में एनईपी 2020 से प्रश्न पूछा गया था, वेन हिले से डेली प्रश्न पूछा जा रहा है गणित Pedagogy में, एनसीएफ 2005 से प्रश्न पूछा जा रहा है। आगे हम बात करें हिंदी की, तो हिंदी में हमें देखिए सिर्फ गद्यांश का पता चल पाया है कि जो गद्यांश है वो ताड़पत्र से संबंधित था, जो पुरानी लिपि है, है ना, पांडुलिपि, उससे संबंधित गद्यांश पूछा गया था। पद्यांश की जानकारी नहीं है। यदि आज आपका पेपर था तो कमेंट्स के माध्यम से बता सकते हैं। साथ में गद्यांश और पद्यांश में उपसर्ग पूछा गया था आपसे, प्रतीक पूछा गया था, अलंकार पूछा गया था आपसे, है ना। Pedagogy की हम बात करें तो हिंदी Pedagogy में वाइगोत्स्की से संबंधित प्रश्न पूछा गया था, उत्पादन कौशल से संबंधित प्रश्न पूछा गया था, एनईपी 2020 से प्रश्न पूछा गया था। संस्कृत की हम बात करें तो संस्कृत में देखिए आज गद्यांश और पद्यांश का हमें पता नहीं चल पाया है कि किस प्रकार के गद्यांश और पद्यांश पूछे गए थे। आज यदि आपका पेपर था तो कमेंट्स के माध्यम से बता दीजिएगा। लेकिन जो गद्यांश और पद्यांश थे उसमें प्रतीक पूछा गया था आपका, आज लकार पूछा गया था। Pedagogy की हम बात करें तो जन पियाजे से संबंधित प्रश्न पूछे थे, एनसीएफ 2005 से प्रश्न पूछे गए थे, एनईपी 2020 से प्रश्न पूछे गए थे, साथ में वाइगोत्स्की से संबंधित प्रश्न पूछे गए थे। तो टोटल चौवन सॉरी जो बावन प्रश्न हैं, जो प्रश्न आपके द्वारा बताए गए थे उसके आंसर भी हमने आपको बता दिए हैं, साथ में टॉपिक भी आपको बता दिए हैं किस प्रकार के टॉपिक पूछे गए थे। आपको क्या करना है, वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। यदि आपको पर्यावरण में और अच्छे अंक प्राप्त करना है तो आप हमारे ऐप्स पर जाकर जो 49 का पीडीएफ है उसको खरीद सकते हैं, काफ़ी आपको हेल्प मिलेगी उससे। तो जल्द ही दोस्तों एक नए वीडियो के साथ मिलेंगे, जब तक के लिए धन्यवाद।